सब्सक्राइब कीज़े हमारे एजुकेशनल चैनल को और बेल आइकन दबाईए सबसे पहले वीडियो पाने के लिए प्यारे बचों सीवेसी के क्लास 10 चैनल के लिए चिति में गद्य और पद्य के लगबग सभी पार्थों के एमसी क्यू टाइप इंपोर्टेंट क्वेशन्स की वीडियो प्रैक्टिस टेस्स के साथ मैं आपके लिए बना चुका हूँ लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहां से जाके देख सकते हैं आज की वीडियो में जो तेर्मा पार्थ है गद्य में मैं हूँ आपका असी सर वीडियो को फटा फट से लाइक कर लीजिए अपने दोस्तों को भी क्लास गृप में रिलेटिव में जरूर शेयर कीजिए ताकि आपके साथ आपके दोस्त भी इसकी तैयारी कर सके तो चलिए पहला सवाल हम लेते हैं और यहां पर सवाल कुछ को मुझसे पहले आपने बताना है और इसका गरक्ट आंसर उप्रियूक्ट सभी क्यो कि उन्हें मानवेता भी था वादसल्य nursery और करोना भी सबवी चीज़े थी तो आपने समय ऊपिर्ञSTर में क्लिक करना है और यह देख्यों उप्रियूक्ट सभी इसका पर्धर आंसर है आगे देखते हैं बढ़ते हैं फादर की चिंटा हिंदी को किस रूप में देखने की थी जैने भासा राज भासा राश्ट भासा या बैस्ट भासा तो सही अप्सन का चैन आपने करना है मुझसे पहले और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है राश्ट भासा वो राश्ट भासा बनाना चाहते थे हिंदी को और जो अगला सवाल है तीसरा सवाल पती और पत्र की मृत्यूप पर लेखक को किस से सांतोना मिली अपनी मा से फादर बुलके से उनकी बहन से या उनके पिताजी ने उनको सांतोना दी तो ये इसका जो करेक्ट आंसर है वो है फादर कामिल बुलके से सांतोना मिली लेखक को और आगे जो सवाल है वो है इलावाद की सड़कों पर फादर क्या करते दिखते थे पैदल चलते हुए दोड़ते हुए बच्चों के साथ खेलते हुए या साइक्ल चलाते हुए और वीडियो को लाइक करने में आपने कोई कंजूशी नहीं करने फ्री के लाइक है आपकी तरफ से और अच्छा लगटा है मैं जब आप लाइक करते हैं तो इसका कर्रेक्ट आंसर है साइक्ल चलाते हुए इलावाद की सड़कों पर फादर कामल बुलके को साइक्ल चलाया करते थे पांचवा सवाल फादर बुलके के पिता जी क्या थे क्या वो एक अध्यापक थे या डॉक्टर थे या ब्यावसाई थे या इंजिनियर थे फादर बुलके के पिता स्री क्या थे किसी भी सवाल में डाउट हो तो मुझे कमेंड कर सकते हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ब्यवसाई यनकि वो अपना विजनिस करते थे अगला सवाल फादर कामिल बुलके से बात करना लेखक के लिए किसकी तरह था कर्म के संकल्ब से भरने की तरह सभी दुखों को दूर करने की तरह गले मिलने की तरह या समस्याओं के समाधान की तरह तो करेक्ट आंसर मुझसे पहले देना है और उससे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए चोटी सी रिक्वेश्ट आप से और इसका correct answer कर्म के संकल्ब से भरने के लिए तो इसका correct answer है अगला जो सवाल है वो interesting है लोगों के दुख में फादर का बेवहार किस तरह होता था उपेक्सित आनंदपूर्ण मर्यादपूर्ण या सांतवनपूर्ण लोगों के दुख में FATHER किस तरह से रियक्ट करते थे। उपेगे सित अनंद, मरियादब पूर्ण या सांत्वॉन पूर्ण तो इसका करेक्ट अνसर है सांत्वॉन पूर्ण तो अगर आपने सांत्वॉन पूर्ण मुझसे पहले बताया है तो अपने एक आंसर को एक नंबर को आपने टोटल करना है वीडियो को लाइक करना है आटमा सवाल फादर कामिल बुलके की मरितिव कहां हुई इलाभाद में दिली में मुंबई में या रैम्स चैपल में तो प्यारे विच्व आपने अपने आंसर को भी टोटल करते हैं इसका सही आंसर है दिली में हुआ था ठीक है तो अगला सवाल नवा हैं फादर बुलके ने जिसेट संग में दो वर्स किस की पढ़ाई की कौन से चित की धर्माचारे की मेडिकल की इंजिनियरिंग की या त्रादि भासा की जिसेट संग में दो वर्स और सही उप्सन के लिए आपने धैन से ऑप्सन को देखना है करक्ट आनसर के लिए उसका सही आंसर है धर्माचारे की जो ये प्रैक्टिस की यानिक शिक्साली फादर कामिल बुलके का भारत आने का मुख्य उद्देश से क्या था ब्यापार करना परिवार बसाना हिंदी को राष्ट भासा बनाना या धर्म का प्रचार करना भारत क्यूं आये थे फादर कामिल बुलके तो उनका आने का मुख्य उद्देश से क्या था और सही आंसर के लिए अपनी ध्यान से सवाल को और बिकल्पों को देखना है इसका सही आंसर है धर्म प्रचार करना और अगर आपको लग रहा है हिंदी बासा का प्रचार तो आप बिल्कुल गलत हैं क्यों पूछना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं अगला सवाल ग्यारवा नमाखों को गिनना स्याही फैलाने जैसा है इसका क्या रत है पूरी स्याही गिर जाना रोने वालों की अत्यधिक संख्या होना आखें देखकर लोगों की गिनती करना या कलम और स्याही से लिखना तो प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक करना है अपने खंजूसी नहीं करने अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करना है और करक्ट आंसर को समझने के लिए प्रैक्टिस करनी है वाक्शीट की चैप्टर्स की जो कि मैंने आपको लिंक दिये वीडियो के डिस्क्रिप्स प्रैटे तो उनके लिए इतने लोग रोए कि ऐसा लगा जैसे नमाखों को गिन्या स्थाई फैलाने जैसा था बारवा सवाल फादर की उपस्तिती देवदारू की चाया की तरह क्यूं लगती थी क्योंकि देवदारू की चाया बहुत अच्छी होती है दूसरा अपस्तर फादर बुल के देवदारू की चाया में बैठे रहते थे क्योंकि फादर का साथ सीतलता प्रदान करता है या देवदारू की चाया में अच्छी नीन आती है फादर क्यों पस्तिती देवदारू की चाया की तरह क्यों लगती थी सही आंसर सही विकल्प को द्यान से देखिए और अगलास का जो करेक्ट आंसर है वो है क्योंकि फादर का साथ सी तलता प्रदान करता है जैसे देबदारू का पेड़ दूर दूर तक फैलता है सबी को चाया देता है इसी प्रकार जो फादर कामिल बूल के वो भी सबी को चाया देते हैं सी तलता प्रदान करते ह तेर्मा सवाल फादर को मानवे करोना की दिब्य चमक क्यूं कहा गया है वा हिंदी से बहुत प्रेम करते थे फादर में इंसाने तोर करोना कूट कूट कर भरी थी फादर के मृत्तु जहरबाद से हुई थी या क्योंकि यह एक पार्ट का नाम है मानवे करोना की दिब्य चमक क्यूं कहा गया है किसी भी आप्सन में किसी भी सवाल में कोई भी डाउटो मुझे कमेंड कर सकते हैं और अगर आपको दूसरे पार्टों के भी जितिज़ में गद्य पत्य में चाहिए तो आपको क्रितिका के भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसका कर्रेक्टर आइस तरे फादर की में इंसानियत और करोना कूट कूट कर मरीती इसलिए उन्हें मानवे करोना की दिब्य चमक कहा जाता है चौत्वा सवाल फादर बुलके को कब जुझुलाते हुए देखा हालाएं कि फादर कामिल बुलके हमेशा प्रसंद चित रहते थे लेकिन कभी वो जुझुलाते थे कब घरवालों के बारे में जब उनके घरवालों के बारे में बात करते हुए जब हिंदी वालों द्वारा हिंदी की उपेक्सा करते हिंदी बासा को उच्छ स्थान दिलवाते हुए या जब उनकी साधी की बात करते हैं तब उन्हें जुंजलाते हुए देखा है करेक्टान सायर तोड़ा सा सोचिए और आपको किस चैप्टर में सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी होती है मुझे कमेंट जरूर कीजिए चाहे चितिज में हो कृतिका में हो या गद्य पद्य में उसका सही आंसर है हिंदी वालों द्वारा हिंदी क्यूप एक्षा करना सोरी यह जल्दी हो गया हिंदी वालों द्वारा हिंदी क्यूप एक्षा करना इसका करेक्टान सर है पंद्रमा स्वाल फादर को याद करना डैस जैसा है कैसा है सोरी तो यह डैस जैसा है प्यारी वच्छो कोई भी चैप्टर आपको टौफ लगे तो मुझे कमेंट कर सकते हैं कि हमें इस चैप्टर को समझना है तो मैं आपकी कोशिज करूँगा आपके लिए उस चैप्टर को एजी करने की और इसका correct answer है 7 संगीत सुनने जैसा तो प्यारे वच्चों यह है आपके पास आज की जो हमारे पास जो जेप्टर है मानवे करोना का दीब्या चमक इसमें 15 सवाल आपके टोटल थे कितने आपके answer आए मुझे comment में बताएंगे वो उपर लिख करके जितने भी आये हैं और वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी दोस्तों को share कीजिए कोई भी doubt हो मुझे comment कर सकते हैं और ने दूसरे पार्ट की जो practice test है वो वीडियो के description में आप उसे ले लीजे वसे भी देख लीजे ताकि आपकी जो marks हैं वो 98 something आने चाहिए जय हिन जय वारत